नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Aushadhi and health में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप सबको clozol NM skin cream के बारे में जानकारी दूंगा। दोस्तों, यह स्किन क्रीम दांत खाज खुजली की बहुत ही अच्छी दवा है। आज हम दोस्तों इसके use, साइड इफ़ेक्ट, डोज और इसके फार्मूले के बारे में बात करेंगे और इसके कैसे इस्तेमाल किया जाता है इसके बारे में बताएंगे। कृपया दोस्तों आप सब इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखें, तभी दोस्तों आप सबको इस क्रीम के बारे में पूरी जानकारी मिलेगी। अगर दोस्तों आप सब इस चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि आपको रोज़ाना इस चैनल पे दवा, नुस्खा और हेल्थ संबंधित जानकारियाँ मिलती रहेगी। दोस्तों clozol NM skin cream एक ट्यूब में 10 ग्राम में दोस्तों आता है और इस 10 ग्राम का प्राइस है दोस्तों चालीस रुपया। यह दोस्तों आपको सभी मेडिकल स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। इस दवा को दोस्तों साइनोकॉम हेल्थ केयर लिमिटेड नाम की फार्म बनाती है दोस्तों। यह दोस्तों बहुत ही अच्छी कंपनी है। इसमें दोस्तों इकोनाजोल, नियोमाइसिन, क्लोबेटामेथासोल मिला होता है। इस तीन ड्रग्स को मिलाकर इस दवा को बनाया जाता है। इकोनाजोल दोस्तों एंटी फंगल ड्रग्स है, यह दांत खाज खुजली को ख़त्म करता है। नियोमाइसिन दोस्तों एंटीबायोटिक है, यह बैक्टीरियल इन्फेक्शन में काम आता है दोस्तों, बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ख़त्म करता है। दोस्तों जान लेते हैं इस क्रीम का यूज किन किन रोगों में किया जाता है। इस क्रीम का यूज स्किन इन्फेक्शन जैसे दांत खाज खुजली, जलन, एक्जिमा, बैक्टीरियल संक्रमण, एंटीफंगल में यूज किया जाता है। इसके इस्तेमाल से आपको के दांत खाज खुजली ख़त्म हो जाएगी। आपके कहीं भी स्किन पर दांत खाज खुजली हो तो आप इसके लगाइए, आप इसका यूज करिए, बहुत ही जल्द आपको आराम मिलेगा। इस क्रीम को दोस्तों आप दिन में दो बार सुबह और शाम लगा सकते हैं। पहले दोस्तों लगाने से पहले आप जिस जगह लगाना है उसे अच्छी तरह साफ कर ले, उसके बाद दोस्तों इस क्रीम को लगाएं और लगाने के बाद दोस्तों यह क्रीम एक से दो घंटे तक लगे रहना चाहिए, पूछना नहीं चाहिए। दोस्तों इस क्रीम को आप बाहरी जगह पर ही लगाएं जहां पर आपको प्रॉब्लम हो, जहां पर दांत खाज खुजली ऐसी समस्या वहीं पर लगाएं, या आँखों और बच्चों से दूर ही रखें इस क्रीम को। दोस्तों इस क्रीम का कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होता है, जैसे आपको लगाने वाली जगह पतली हो सकती है या फिर दोस्तों लगाने वाली जगह पर रेडनेस हो सकता है, दाने निकल सकते हैं या जलन हो सकता है। अगर आपको ऐसी समस्या लगे तो आप अपने डॉक्टर से संपर्क कर लें। दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल आइकन को जरूर दबा दें, तभी आपको हमारी न्यू दवा और नुस्खे संबंधित वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा। वीडियो देखने के लिए दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।